असलाम लेकुम माई नेम इस दानिश रसेन और आज के इस वीडियो में हम लोग एक बहुत ही इंपॉर्टेंट python module के वारे में which is pandas илась python का एक ऐसा module है जो data जो data जिसमें data processing होता है जो scientific application होते हैं उसमें ये module बहुत ही ईह बहुत ही famous module है और बहुत बड़ा module है तो देखिए yeah module किस पर work करता है ये module work करता है dataset के साथ है जैसे हम लोग इसकी बात करें. अगर तो यह data set है और यह पर हमारे पास, ऐसे relatively gonna read. भाइन से जर्णी से को यह यहां है. यह data set है हमारे पास posled document के लिए हम लोग iyा ब्रूप्त कुरा करा यहां me Ultra. आ tanion का यूछ करके वहां हम लोग बहुत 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 पांडास में ऐसे ऐसे function है जिनको यूज करके हम लोग इसमें बहुत सारी information गेन कर सकते हैं जैसे इसका mean क्या है, average क्या है या इसमें से sub data site निकालना तो यह सारा कुछ हम लोग कर सकते हैं और यह बहुत ही पांडास के जरीश पांडास के थरों यह बहुत ही फास्ट होता है तो अब देखिए इसमें तो 5 और 6 डेटा हैं लेकिन हमारे पास data होता है करोर्स में data होता है उसको processing करना बहुत ही मतब अगर उसमें अगर पांडा यूज नहीं करेंगे आप तो उसमें ब processing करता है जिससे की काफी फास्ट हो जाती है देखते हैं इसको कैसे हम लोग इंस्टॉल कर सकते हैं और कैसे हम लोग इसको यूज करेंगे यहां पर पांडास पिप की वेबसेट पर जाकर यह बहुत ही popular module है इसको आप जाएंगे और यहां से ऐसे इंस्टॉल करेंगे तो कि मेरेमें इंस्टॉल है तो यह मेरे में इंस्टॉल बता रहे कर अगर यह पहले से इंस्टॉल है बट अगर आपके मिशन नहीं तो इस्टॉल करते हैं इसको कैसे यूज कर सकते हैं से zap and command as ऐस कर लेंगे donc in pan like ओब लोग नंवाइख के साथ विए यूज करना चाहते हैं यहां पर सबसे पहले हमें एक data set create करना है suppose मान लिया यह हमारे पास एक list है 2D list है ना 2D list भी हो सकती है यहां पर और suppose मैं यहां पर देखिए यहां पर यह मैं आपके साथ एक code share करता हूँ और मैं यहां पर देखिए PD है ना PD PD.data frame data frame में देखिए क्या क्या आ सकता है यहां पर list आ सकती है data frame कोई भी आ सकता है dictionary आ सकती है even numpy की जो array है वो आ सकती है तो कोई भी data set इसमें आ सकता है तो अभी हमने क्या किया इसमें एक list दे दी और list देने के बाद हमने एक data set बना लिया है python spelling गलत हो गई यहाँ पर python तो मुझे सही से लिख नहीं होगा otherwise कैसे चलेगा python यह देखिए python मैंने लिख दिया तो इसने processing कर दिया है तो यह देखिए क्या है यह column से हैं सबसे पहले इसने क्या किया यहाँ पर क्या किया यह 0 column यह 0 row 1 row यह 1st row 2 row 3rd row अब हम लोग क्या कर सकते हैं इसमें अब हम इसमें column भी अपने खुद से define कर सकते हैं अगर हम define नहीं करेंगे तो वो क्या करेंगा automatically 0 1 2 columns assign कर देगा और 0 1 2 row assign कर देगा but we can also provide हमने क्या बोला कि हमारी यह देखिए 1 row, 2nd row and 3rd row तो यह 3 rows है और 3 columns है तो हमने यहाँ पर row यहाँ पर row 1, row 2, row 3 and column 1, column 2, column 3 यहाँ पर देदेंगे तो यहाँ पर यह column और row automatically assign कर देगा है तो यहाँ पर हमने column और row भी assign करा लिया अब इसमें हम लोग क्या दे सकते हैं? dictionary भी दे सकते हैं मतलब यहाँ पर हमने list दिया तो हमने लोग dictionary भी दे सकते हैं अगर मेरे पास एक dictionary है और इसका dataset में बनाना चाहता हूँ तो मैं क्या कर सकता हूँ यहाँ यहाँ पर यहाँ पर कॉपी करके रखा यह dictionary है मेरे पास person 1 आप लोग पता ही होगा dictionary तो आप लोग पढ़ी चुके dictionary 1 person 1 person 2 person 3 और यह dictionary मेरे पूरी की पूरी dictionary मैंने dataset में पास कर दी तो देखी क्या होगा यहाँ पर अदशने आप यहाँ पर तेखी person 1 इसको कॉलम बना दिया ऑशने और को यहाँ पर इनको नेम और यह सैल और इनको प्रोफाईल को रोज बना दिया तो यहाँ पर हम लोग उन्हें अजंए पर करके इसको रिपर्जेट कर दिया dataset को के अब हम लोग तो नम 500 वाले हैं लोग क्या करने वाले हैं। तो नम्पाई का उसके हमें डेटा सैट करना है तो हम क्या करेंगे import numpy as andy कुछ भी कर सकते हैं andy दे दिया हमने अब हम लोग क्या करने वाले हैं एक numpy का उसक्रके डेटा सैट को क्रेट करने वाले हैं इसको मैंने कमेंट कर दिया और मैं यहां पर यह देखें यहां पर हम लोग ये ये वाला function हम लोग use करने वाले हैं ये वाला function तो यहां पर मैं type नहीं करता हूँ तो बहुत time लगेगा फ्यूटी बहुत लंबी हो जाएगी तेकि यहां पर हमने data set में इसके इंदर ये किसका function है data set panda library का andy which is from numpy numpy से a range करके हमने एक data set निकाल लिया 1 से लेकर 50 तक का उसको हमने receive कर लिया 10 to 10 rows और 5 columns में receive कर लिया अगर मैं सिर्फ इसको ही print कराता हूँ ये देखेगा अगर मैं सिर्फ इसको ही print कराता हूँ तो ये देखे क्या आने वाला है इसको मैं अभी के लिए हटा देता हूँ तो ये ये देखे 5 10 rows और 5 columns आ जाएंगी इस step कर data होगा इस step की data को मैंने यहां पर pass कर दिया और 5 यह rows बना ली 10 rows and 5 columns तो यह मेरा यहां पर data set बन गया है यहां पर यह देखे data set मेरा बन गया है यहां पर यह देखे data set बन गया यहां पर मैंा इसσιने columns हो गई इसको हम लोग आंसे कर सकते हैं तो data frame हम लोग कहीं से भी लेकर हम लोग data frame कर सकते हैं मतब आइधर list आइधर जो है dictionary और कोई भी data set या फिर जैसे कि num by भी हम लोग use कर सकते हैं अब इसमें different option कर सकते हैं देखिए यहाँ पर info अगर हम use करेंगे info इसको मैं comment करता हूँ तो info पूरी की पूरी इसमें info आजाएगी कि मैं clear करता हूँ एक बार इसको info आजाएगी info क्या आगई यहाँ पर पूरी की पूरी यहाँ पर clear करता हूँ एक बार फिर से और यहाँ पर पूरी की पूरी info आगई देखिए इसमें यह बताएगा कि आपका sorry यहाँ पर एक clear नहीं हो पारा यह यहाँ पर 10 entries हैं, row 1 से row 10 तक है, column भी हैं इस सारी की सारी information बताएगा कि integer 32 हैं और इसमें यह है तो इस सारी की data set के बारे में पूरी की पूरी info दे देगा अब हम लोग next आगे बढ़ते हैं इसमें अगर हमें कुछ rows निकालनी है head top की तो top की rows भी हम लोग निकाल सकते हैं कैसे, यहाँ पर देखी info को मैं comment करता हूं और इसको मैं clear करता हूं ओके, और यहाँ पर मैं इसको यहाँ पर कर देता हूं head, उपर से 10 दे देंगे, तो by default यह कितनी निकाल के देगा, 10 निकाल के देगा 10 निकाल के देगा, ऐसे ही दूसरा इसमें function होता है which is, which is tell, tell means footer से, bottom से निकाल कर देगा bottom से निकाल के देगा, अगर मैं इसको comment कर दूँ और यहाँ पर यह चलाऊं, तो bottom से निकाल के देगा, तो क्योंकि data set हमारे पास बहुत बड़ा होता है तो हम सारा का सारा data loot नहीं करते हैं उसमें तो, या तो tell निकाल लेते हैं या फिर हम लोग, इसको मैं comment करता हूँ, यहाँ पर यह देखिए, यहाँ पर save नहीं हो पाया मुझे लगता है, tail निकाल के देगा यहाँ पर यह, नीचे से निकाल के देदी है न, five, five rows, bottom से five rows निकाल के देदेगा, तो head और tail में आप लोग ऐसे कर सकते, अगर मैं इसको describe function का use करता हूँ, देखिए का, यहाँ पर describe function का इसको comment कर देता हूँ, और describe function का use करता हूँ, तो यह सब को describe कर देगा, पूरी data set को, देखिए, यहाँ पर क्या करने वाला है, यह describe कर देगा, count कितने है, 10 है, ठीक है, column 1 में, column 2 में 10 है, mean, column 1 का 23 है, column 2 का इसे mean निकाल देगा, max निकाल देगा, min निकाल देगा, सारे की सारे पूरी data set को, यह describe कर देगा, है न, तो अब मैं आगे बढ़ता हूँ, देखिए, यह बहुत बड़ी library है, इसको आपको detail में, अगर इसके, इसमें mastery हासिल करनी है, तो आपके, इसके documentation है, यहाँ पर, इसके documentation को आपको read करना होगा, और इसको detail में पढ़ना होगा, लेकिन मैं आपको इस lecture में सिर्फ overview दे रहा हूँ, जिससे कि आप इससे familiar हो जाएं, और इसमें आप मजीद आगे और practice और आगे learning कर सकें, ओके तो आप इसमें देखिए, अगर इसमें column को access करना है, तो column को access कैसे करेंगे, simple, यहाँ पर column 1 को access करना चाहता हूँ, तो column 1 को मैं ऐसे access कर पहूँगा है न, column 1, यह यह column 1 column 2 को access करना चाहता हूँ, तो मैं इस data set में column 2 दे दू और column 2 access हो जाएगा, यह देखिए, column 2 access हो गया, यहाँ पर इसको मैं clear करता हूँ, यहां पर column two access हो जाएगा यहां पर यह देखिए column two access हो गया तो column two access हो गया अगर मैं मजीद बहुत सारे column मैं करना चाहता हूं column one से लेकर column column one से लेकर मैं suppose मैं करना चाहता हूं column two two भी करना चाहता हूं और column three भी करना चाहता हूं तो मैं ऐसे कर सकता हूँ, कॉलम 2 और कॉलम 3 एक्सेस कर लिए, अच्छा, मैं कोई रो एक्सेस करना चाहता हूँ, उसके लिए लॉग फॉंक्शन होता है, लॉग फॉंक्शन हम लोग कैसे यूज़ करेंगे, प्रेंट, डी, नाम, लॉग, और यहां पर और यहां पर कॉन्सी रो करना चाहता हूँ, मैं रो 1, तो ये रो 1 अच्छिस हो जाएगे, ठीक है, रो 1 ऑक्सेस हो गई है ना, रो 1, रो 1, रो 1 एक्सेस हो गए है, यहां पर, किलिएर मैं करता हूँ, मजी windows का तेक ने रहा, access होगी, तो यहाँ पर हम लोग सेम अगर multiple rows access करना चाहते हैं, तो हम लोग list में ऐसे दे सकते हैं, ओके, अब हम लोग इसमें और आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर तो हम लोग क्या कर सकते हैं अब देखिए, इसी data को मैं अगर store कराना चाहता हूँ, इसी इसको, किस में store कराना चाहता हूँ, csv में तो मैं यहाँ पर store कर सकता हूँ कैसे, numbers numbers csv, तो इसको मैं csv में store कर सकता हूँ अगर मैं इसको चलाओंगा यहाँ पर, तो देखिए क्या एक csv file बढ़ जाएगी यह देखिए, file बढ़ चुकिए अगर मैं इसको open करता हूँ open, open berth open, open, नहीं करता मैं, इसको यहाँ पर जाता हूँ और यहाँ पर यहाँ पर नियुद्स बन गई है आप इस csv को यहाँ पर देख सकते हैं, okay इसको आप open भी कर सकते हैं csv में csv तो csv है अब तो हमने यहाँ पर इसको भी learn कर लिया कि कैसे हम data set को manipulation करेंगे और उसके हम लोग कैसे operation perform कर सकते हैं CSV में कैसे बदल सकते हैं अब हम लोग next देखने वाले हैं कि किसी भी किसी भी CSV को हम लोग कैसे read करेंगे तो simple हमारे पास कोई एक CSV है यह माल लिया यह says भी है तो यह says भी है suppose यह says भी है names यह says भी है मेरे पास यहाँ पर store भी है यह names यहाँ पर यह store नहीं है मेरे क्याल से शायद यह store नहीं है तो इसको store कर लेते हैं हम यहाँ पर सबसे पहले इसको store कर लेते हैं save as कहा करना है हाँ store तो है मेरे पास यह ओलनी stop तो यहां पर names मेशार नहीं है शायद यहां कर देते हैं शेवी बना लेताओ मैं सबसे पहले यह अक्सलट शीट है इसको is back मैं सेवाइस करता हूँ और इसको इसे बहुत बना लिता हूँ जेसन भी हम लोग रीड कर सकते हैं सिसका हैं और मैंने मुझे सीसाइट करूंगा इस फाइल को इस में नंब भाइव में फंक्शन होता है इंपोर्ट यह है हमारे पास और हम हम लुग क्या करेंगे PD read file होता है read CSV होता है read Stone heart so csv 7 framework read करेंगे और डीップ क्या हो गया हमारे bajo पुर्वा बुद डेटा सैट見て am llevar डेटा सैट के साथ हम लोग कुछ भी कर सकते हैं अगर डेटा सैट का मैं यहाँ पर निकालना चाह reactor क्या data set को मैं define करना चाहूं दी एफ describe describe करना चाहूं तो मैं यहाँ पर describe पूरा कर सकता हूं यह देखें यहाँ पर इसने corn निकाल दिया अब इसमें date नहीं आया क्योंकि date पर operation perform नहीं हो सकता ना तो date को इसने exclude कर दिया automatically और जिस पर operation perform हो सकता था mean max का या extended division का मेंद के terms हैं तो उस पर apply कर दिया जैसे कि इसका six sn कॉंट कितने six हैं है ना और salary जो है इसमें salary है okay और salary six है mean कितना है इसका mean इतना है max कितना है max इसका इतना है min कितना है sn का min 1 है और salary का min 90,000 है तो हमने यहाँ पर इसको देख लिया कि कैसे हम लोग describe कर सकते हैं कि मजीद अगर आपको इसमें और detail में study करना है तो इसकी जो website है optional website यहाँ पर जाके आप खुद से pandas को explore कर सकते हैं यह बहुत बड़ी library है इसमें आप मजीद इसमें आपको बहुत सरा वक्त लगाना होगा तभी आप इसको expertise इसमें हासिल कर पाएंगे मैंने आपको overview दे दिया आपकी starting के लिए यह libraries दे दी कि आपको एक idea दे दिया यह ऐसे work करती है आप इसमें explore करना चाहते हैं इसमें अगर अपना career बनाना चाहते हैं तो आप इसको मजीद explore करते रहे हैं अभी के लिए इस वीडियो में इतना अल्लाः आप इस